हाई फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल वी वी पी एज्यूकेशन फ्रेंड्स, अब तक हमने सीखा कि कोई भी टू डाइमेंशनल फीगर है उसका एडिया कैसे फाइंड करना है यानि कि अगर हमारे पास रेक्टेंगल, स्क्वेर, ट्राइंगल ऐसी कोई फीगर है तो इनका एरिया हम कैसे फाइंड करेंगे बट फ्रेंड, वोट इफ वी हैव थ्री डाइमेंशनल फीगर यानि कि कोई भी थ्री डाइमेंशनल फीगर है that means what कि अगर हमारे पास cube, cuboid, sphere, prism, ऐसे कोई भी figure है तो उनका area हम कैसे find करेंगे कोई भी 3D figure है उनका area मुझे अगर find करना है तो उसके लिए हम words use करेंगे surface area आज का जो वीडियो है हमारा उनमें हम चिखेंगे surface area of cube and cuboid यानि कि cube and cuboid अगर हमारे पास है तो उसका surface area हम कैसे find करेंगे उनका formula क्या है और उसको example में कैसे apply करेंगे वो सब इस वीडियो में हम देखने वाले है so वीडियो को आएं तर ज़रूर देखिए and friend अगर आपने मेरी चैनल को first time विजिट किया है तो VVP education को subscribe जरूर कीजिए and उसके पास वाले bell icon को भी दबा दीजिए ताकि आने वाले upcoming videos के notification आपको सबसे पहले मिले so let's start friends यहाँ पे हमें find करना है surface area for cube and cuboid अब area क्या है वो तो हमें पता ही है suppose मैंने यहाँ पे rectangle लिया उनका internal region मैंने यहाँ पे लिया है clear तो यह internal region ही उसका क्या होगा area clear that means what कि area क्या है वो तो हमें पता ही है अब हम बात करेंगे यहाँ पे surface की तो surface that means what कि suppose यहाँ पे जैसे मैंने figure में दिखाया है कि मेरे पास एक cuboid है clear उनकी अगर मैं surface की बात करूँ तो क्या होगा आपका जो cuboid है उसका एकदम उपर का पार्ट नीचे का पार्ट आगे का पार्ट पीछे का पार्ट और दोनों sides clear यह सब जो cover हो रही है वो ही होगी surface clear simple ही क्या है कि अगर मेरे पास suppose यह box है clear box का जो यह उपर का पार्ट में ले रही हूँ यानि कि इतना पार्ट clear then उसके नीचे का पार्ट that means यह पूरा पार्ट उनके बाद यह आगे का पीछे का इन दोनों sides तो यह सबी जो sides है उसकी होगी surface अब मुझे find करना है surface area that means more कि सबी sides है उनकी उसका area अगर में find कर लोगी तो मुझे क्या मिल जाएगा surface area clear और उसके लिए क्या करना होगा तो देखो friends यहाँ पे अगर आगे से देखोगे तो यह हमें rectangular shape दिखाए देगा clear same इस तरफ का क्या होगा again rectangular तो that means what कि हमें यहाँ पे use करना होगा area of rectangle कोई भी क्यूबएड है उसका surface area मुझे find करना है तो area of rectangle का use करके हम find करेंगे clear so चलो देखते है कि cube and cuboid है उसका surface area क्या होता है अब friend यहाँ पे देखो हमारे पास cube है यहाँ पे हमारे पास cuboid है अब cube और कुछ नहीं है बट हमारा जो square है उसका ही 3D design है clear and cuboid तो हमने already discuss किया था कि किसका है rectangle का 3D design clear यानि कि square को अब हम 3D में draw करेंगे तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पे देखेगा clear अब देखो square में क्या होता है सभी sides equal होती है तो same cube में भी हमारे पास सभी sides कैसी होगी equal तो suppose यहाँ पे जो sides है उसको मैंने नाम दे दिया है clear same यहाँ पे cuboid है तो उसमें rectangle का ही part है तो उसमें क्या होता है length and breadth जब 3D के बात होगी तब 3rd dimension भी यहाँ पे aid होगा clear that means what कि suppose यह हमारा rectangle है तो यह हो गई हमारी length यह हो गई breadth अब जो 3rd dimension है वो होगी उसकी height clear कोई भी cuboid है उसमें क्या होगा length breadth and height clear cube में भी होता है लेकिन क्या होगा कि उसकी जो इस तरफ के height है वो भी same होगी clear यानि कि सबी sides से वो तो कैसा दिखाएगा equal ही now हमें find करना है surface area for cube and cuboid clear अब यहाँ पे मैंने two लिखा है TSA LSA that means total surface area and lateral surface area अब ये दो points जो है वो है क्या actually तो total surface area that means उसके नाम में ही लिखा है surface area के जो total यानि कि सब कुछ यहाँ पे cover होगा simply इस box का ही में example लूँ तो इस box में अगर मुझे paper से cover करना है clear तो कितना paper चाहिएगा मुझे क्या करना है यहाँ पे पूरे के पूरे box को cover करना है that means उसकी जो 6 की 6 sides है सभी sides यहाँ पे include होगी clear जब सभी sides include हो रही है चाहिए वो cube हो या cuboid हो तो उनको हम क्या करेंगे total surface area से find करेंगे clear that means what की total surface area यहाँ पे क्या है तो जब भी आपको सभी sides के बारे में discuss करना है सभी sides का use करना है और उसका area find करना है तब हमारे पास होगा TSA that means total surface area clear now बात हो रही है LSA that means lateral surface area तो lateral surface area that means what की same box है उसमें आपको top and bottom है उसको cover नहीं करना है आपको just wrap कहां पे करना है चारो sides में यानिकि front, back and two sides उतने में ही आपको क्या करना है पेपर को cover करना है उसका top and bottom है उसको खाली रखना है जैसा है वेसा ही as it is रखना है तो आपको कितना paper की ज़रूत पड़ेगी वो अगर find करना है तो उसके लिए हमारे पास है lateral surface area जहाँ पे क्या होगा cube हो या cuboid हो उसमें top and bottom cover नहीं होगा, clear? तो तब हम क्या करेंगे lateral surface area का जो formula है उनको apply करेंगे, clear? सबसे पहले हम find कर रहे है total surface area one more thing friend कि suppose आपको exam में कोई भी problem है उसमें सिर्फ आपको क्या बोला है find the surface area of cube और cuboid तो आपको क्या करना है total surface area ही find करना है that means surface area बोलो या total surface area बोलो दोनो same ही है इनको हम short में denote करेंगे TSA से and LSH lateral surface area, clear friend? सबसे पहले हम find कर रहे है cube का area कैसे find करना है, so friends यहाँ पे देखो simple square है, clear? यहाँ पे उसकी length A है यहाँ पे A, अब area of square हमें पता था, क्या था? side का square, that means A square, so simply हमारे पास यहाँ पे square तो है, that means area of square तो हमें find करना ही होगा, अब friend, cube में क्या होता है, हमारे पास total 6 side होती है, यानि कि हमारे पास यहाँ पे total 6 square होगे, so total surface area for cube is 6 A square, formula to find total surface area for cube is 6 A square, clear friend? now, lateral surface area, जैसे के मैंने आपको बताया, उसमें यह जो top है and जो यह bottom का part है, वो तो cover होने वाला नहीं है, सिर्फ चारो side, front, back and two side, वो four side ही cover होगी, तो area of square तो हमें यहाँ पे भी निकालना ही है, clear? but यहाँ पे total 6 side थी, उसमें से top and bottom, दो side यहाँ पे cut हो जाएगी, so total side हमारे पास बचेगी four, so lateral surface area for cube is 4 A square, clear? यह हो गया, cube का formula, कि कोई भी cube है, उसका surface area कैसे find करना है, अब हम बात करेंगे, total surface area of cuboid, clear? तो friend, यहाँ पे देखो, यह rectangle है, वो ही क्या है, cube का to deform, तो rectangle का formula क्या था, L multiply P, उन्ही का ही use हम यहाँ पे करेंगे, तो friend, देखो, यह कहीं से, सबसे पहले तो यह front side के हम बात करें, तो उनमें length and height, so वो हो गया हमारा L multiply H, clear? सेम, अगर हम bottom की बात करें, तो length and breath, length multiply breath, and इस तरफ की बात करें, तो breath multiply height, clear? अब जैसे front है, वैसे ही back है, जैसे इस तरफ की side है, वैसे ही, इस तरफ की side है, and जितना bottom है, उतना ही हमारा यहाँ पे top है, that means what की सभी हमारे पास यहाँ पे होगा two times, and इन सब का हम क्या करेंगे, addition करेंगे, तो हमें मिल जाएगा total surface area TSA, clear? that means total surface area TSA for cubit is two in the bracket, L multiply H plus L multiply B plus B multiply H, now next one is LSA, that means lateral surface area, कोई भी cubit है, उसका LSA हम कैसे फाइड करेंगे, तो उसमें क्या होगा, जो हमारा top and bottom है, वो तो cover होने वाला नहीं है, clear? अब हमें क्या करना है, सामने की front side है, उसका area फाइड करना है, and दोनों साइड का, तो सामने की side का area होगा LH, clear? and जो साइड है, उसका area होगा BH, दोनों को हम plus करेंगे, but friend, जैसे front है, वैसे ही उतना ही area हमारा back का होगा, and जैसे इस side का area है, उतना ही area हमारा this side का होगा, that means सभी कितनी times होगे, यहाँ पे हमारे पास 2 times होगे, clear? अब friend, देखो, यहाँ पे भी H है, यहाँ पे भी H है, उनको में common निकालूँगी, so 2H in the bracket L plus B, clear? 2 multiply height in the bracket, length plus breadth, clear? So यह हो गया हमारा LSA, lateral surface area for cuboid is 2H in the bracket L plus B, clear friend? So friends, यहाँ पे हमें अभी 4 formulas मिले हैं, first one is for TSA for cube, 6A square, TSA for cuboid, 2 in the bracket LH plus LB plus BH, LSA for cube, 4A square, and LSA for cuboid, 2H in the bracket L plus B. अब इस formula को हम हमारे problems में कैसे अपलाए करेंगे, चलो वो भी देखते हैं. So friends, हमारा question है, there are two cuboidal boxes are sewn in the figure, which box requires the lesser amount of material to make? हमारे वैस यहाँ पे figure है, उसमें 2 boxes दिये गए है, clear? हमें क्या चेक करना है? Which box requires the lesser amount of material to make? यानि कि यह boxes अगर मुझे बनाना है, तो किस box में मुझे कम material की जरूरत पड़ेगी? clear? So, सबसे पहले देखो, यहाँ पे 60, 40 and 50, that means, तीनों डामेंस दिफ्रेंट है, that means, वो ओकी यह box हमारा cuboid है, and यहाँ पे देखो 50 and 15, that means, दोनों सेम है, तो यह जो हमारे figure है, वो है हमारे cube, clear? यहाँ पे हमें ए दिया गया है, यहाँ पे 50, जो है, वो होगी height, 40, जो है, वो होगी breadth, and 60, जो है, वो होगी हमारे length, clear? अब यहाँ पे हमें क्या करना है, बोक्स बनाना है, तो सभी sides का ही हमें यहाँ पे area फाइन करना होगा, that means, सबसे पहले हमें क्या करना होगा, total surface area, or surface area of cuboid, in cube हमें fine करना होगा, clear? उन में से, चिसका area less होगा, उसमें क्या होगा, कम material की जरुरत पड़ेगी, सबसे पहले हम यहाँ पे cuboid है, उनका area फाइन करेंगे, so, surface area of cuboid, उनका formula क्या था? 2 in the bracket, length multiply, breadth, breadth multiply, height, अगर हम इसकी बात कर रहे हैं तो, and, height multiply, length, so, 2 in the bracket, L, B, L हमारा है 60, multiply, B हमारा है 40, plus, B, H, that means, 40, multiply, height, है 50, H, L, so, H हमारा है 50, multiply, length है हमारी 60, clear? so, 2 in the brackets, 60 multiply, 40, 2400, 4520, so, 2000, 5630, so, 3000, इस अब का हम total करेंगे, तो हमें क्या मिलेगा, 3 plus 2, 5, 5 plus 2, 7, so, 7,400, clear? multiply 2 करेंगे, so, 4, 2 is a 8, 7, 2 is a 14, and 2, 0, so, 14,800 cm2, यहाँ पर हमारा क्या है, total surface area of cuboid, यानि कि यह cuboid बनाने में हमें total 14,800 material के जरूरत पड़ेगी, clear? now, हम क्या find करेंगे, surface area of cube, and वो क्या है, 6 multiply a square, that is, 6 multiply 50 square, so, 6 multiply 50 square, क्या होगा, 2500, and 25, 6 जा हम करेंगे, तो कितना मिलेगा हमें, 25, 6 जा, 6 जा, 30, 6 जा, 12, so, 15,000, complete cm2 हमें यहाँ पर material की जरूरत पड़ेगी, अब फ्रेंड, surface area for cube, cube का surface area मुझे मिला है 15,000, and cuboid का surface area मुझे मिला है 14,800, अब किसमें से, किसमें आपको कम material की जरूरत पड़ेगी, वो हमें find करना है, clear? तो वो होगा हमार 14,800 cm जिसका surface area है, that means more, कि आपका जो cuboid है, उसमें हमें less amount of material की जरूरत पड़ेगी, clear friend? So, simple यह आपका एकदम simple example था, चीस में cube and cuboid दोनों का use हो गया है, clear? surface area of cube and surface area of cuboid, उनका जो formula हमने find किया है, उसको हम कैसे apply करेगे, वो इस example में हमने देखा, so that's it for today's video Friends, if you like this video, press the like button, share it with your friends and don't forget to subscribe my channel VVP Education, to get the notification of my upcoming video, press the bell icon, thanks for watching, bye bye